Hello all, myself Hitesh Kaushik, CivilsTap के इस बेहतरीन मंच पर मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। CivilsTap एक बहुत ही नए और यूनिक कोर्स के साथ आया है। बच्चों की पुरानी क्वेरीज थी हमारे साथ, जो बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, उनकी ये डिमांड थी कि हमें हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जो कंडक्ट किया जाता है एग्जाम, एचसीएस एग्जाम के लिए भी जो मेंस एग्जाम है उसके लिए आप हमें प्रिपेयर कराएं। तो हमने ये बच्चों की क्वेरी सुनी और हम ये जो कोर्स है वो आपके सामने लेकर आए हैं free of cost on YouTube. तो जो बच्चे हरियाणा सिविल सर्विस एग्जाम के मेंस के लिए क्वालिफाई कर गए हैं इस बार 2023 में, तो वो हमारे इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हैं। ये कोर्स पूरे तरीके से यूट्यूब पर फ्री में उपलब्ध रहेगा। मेंस रिटन एग्जाम जो बच्चे जो कई सालों से तैयारी कर रहे हैं लेकिन जिनको ये समझ में नहीं आता कि मेंस के लिए किस तरीके से प्रिपरेशन करना है, उनके लिए ये कोर्स बहुत फायदेमंद हो सकता है। ये जो मेंस का जो हमने कोर्स तैयार किया है, इसमें हम मेंस के देख लीजिए आप, हरियाणा सिविल सर्विस एग्जाम में चार पेपर होते हैं। पहला पेपर अंग्रेजी का होता है या इंग्लिश का, जिसे जो 100 मार्क्स का होता है, जिसमें एसे इंक्लूडेड रहता है। उसके अलावा पेपर टू हिंदी का होता है और देवनागरी स्क्रिप्ट में होता है, और उसके अलावा इसमें भी हिंदी एसे इंक्लूडेड होता है, ये भी 100 मार्क्स का होता है। पेपर थ्री जनरल स्टडीज का होता है और ये 200 मार्क्स का होता है। उसके अलावा पेपर फोर ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है, ये भी 200 मार्क्स का होता है। तो total comes out to be 600 marks. तो 600 मार्क्स का ये पूरा एग्जाम रहता है। अब इस एग्जाम के लिए जो हमारा कोर्स है, हम उसमें पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री तीनों एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कराएंगे। English including essay, Hindi including Hindi essay और जनरल स्टडीज, ये सब जो है हम प्रिपेयर कराने वाले हैं अपने अपकमिंग कोर्स में, जो यूट्यूब पर आपके लिए अवेलेबल रहेगा। देखिए, hcs mains 2023 के लिए हमने ये आंसर राइटिंग कोर्स बनाया है ताकि स्टूडेंट्स को नेचर ऑफ क्वेश्चंस समझने में आसानी हो। उसके अलावा हम इस कोर्स में आपकी मदद करेंगे सवालों की गहराई जानने में और उसको किस तरीके से टैकल किया जाए ये समझने में हम आपकी मदद करेंगे। हम इस कोर्स में आपकी टेम्पलेट बिल्डिंग में भी मदद करेंगे कि टेम्पलेट्स कैसे बनाए जाते हैं ताकि आप बहुत अच्छे आंसर्स लिख सकें, जिससे आप ज्यादा से ज्यादा स्कोर करें मेंस एग्जाम में। उसके अलावा अप्रोच क्या होनी चाहिए मेंस एग्जाम के लिए और टाइम मैनेजमेंट किस तरीके से करना है, ये सारी चीजें हमारे मेंटोर्स के द्वारा आपके लिए अवेलेबल रहेंगी। और मैं आपको बता दूं, हमारी टीम जो अपनी कॉम्पिटिटिवनेस के लिए जानी जाती है और जानी जाती है अपने बेस्ट रिजल्ट्स के लिए, वो आपके साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगे। उसके अलावा आपको गाइड करेंगे, मेंटोर करेंगे ताकि आप hcs mains exam को क्वालिफाई कर सके और अपने जीवन में समृद्धि हासिल कर सके और अच्छी जो है जॉब हासिल कर सके।
और मैं आपको बता देता हूं, ये हमारा कोर्स 19 June 2023 से यूट्यूब पर शुरू होने जा रहा है, free revision course for HCS mains exam 2023। तो मैं उम्मीद करूंगा कि जो स्टूडेंट्स हमारे कोर्स से जुड़ना चाहते हैं और इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो वो यूट्यूब पर हमसे जरूर जुड़ेंगे 19 June 2023 से। तो अभी के लिए इतना ही और फिर मिलेंगे 19 जून को। धन्यवाद।